आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Define ammonotelism, name the excretory organ of flatworms. यहाँ पे बोला गया है कि ammonotelism क्या है और excretory system of flatworms क्या होते हैं। तो पहले बात करते हैं ammonotelism का। तो ये एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पे नाइट्रोजीनस वेस्ट जो होते हैं वो in the form of ammonia body के बाहर निकल जाते हैं। और ये जो एनिमल्स में पाया जाता है वो बेसिकली बोनी फिश होते हैं, क्योंकि एमोनिया जो है ये वाटर में ही डिसॉल्व होता है और ये अगर लैंड में रहता है तो ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल या फिर बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक मटेरियल के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट बात है यहाँ पे क्वेश्चन में कि excretory ऑर्गन जो कि flatworm में पाए जाते हैं वो क्या है। तो flatworms जो है उनका फाइलम आता है प्लेटी हेलमिन्थिस का, और प्लेटी हेलमिंथ के अगर फाइलम को देखें तो ये लोग नॉन सेगमेंटेड वॉर्म्स होते हैं, जहाँ पे बॉडी का कंस्टिट्यूएंसी जो है वो एकदम पर्टिकुलर रहता है और इनका जो एक्सक्रीटरी सिस्टम रहता है उनको प्रोटोनेफ्रीडिया के नाम से जाना जाता है। और ये पूरे बॉडी में लैटरल साइड में क्या होते हैं कि लाइन करते हैं। इनको दूसरे नाम से फ्लेम सेल्स भी कहा जाता है। और अगर हम लोग वॉर्म को देखें तो जो वॉर्म होता है बेसिकली उनके पूरे बॉडी के लैटरल साइड में ये जो ऑर्गन्स है, ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन प्रोटोनेफ्रीडिया, वो ऐसे लाइंड पोजीशन में पाए जाते हैं इस तरीके से। और ये वॉर्म जो है वो प्लेटीहेलमिन्थिस का वॉर्म है। तो ये हो गए प्रोटोनेफ्रीडिया जो कि पाए जाते हैं as a excretory waste organ of the flatworms.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।